दोस्तों अगर आपकी बच्ची की नाग बंद है उसे जुकाम है जिस कारण से बच्चा सांस नहीं ले पा रहा है उसे सोने में दिक्कत हो रही है और आप भी काफी ज़्यादा प्रेशान है तो आपको चिंता करने की बिल्कुल भी जुरूरत नहीं है क्योंकि इस वीडियो अगर नए है तो प्लीज चैनल को जरूर सबस्काइब कीजीगा तो बच्चे की बंद नाग को खोलने के लिए सबसे जो पहला तरीका बता रहा हूं वह है दोस्तों नेजल स्प्रे का यूज करना बच्चे की नाग में स्प्रेश डालने से बंद नाग तुरन खुल जाती है यहो जो सलाइन ड्रॉप्स होती है इसमें कोई मेडिसिन नहीं होती है इसमें सोडियम क्लोराइट रहता है यानि की नमक पानी का गोल यहो है लेकिन इसे एक पर्टिकुलर रेशियो में बनाया जाता है यह सलाइन ड्रॉप्स क्या करते हैं जो बच्चे की नाग में उस एफेक्स नहीं होने वाले हैं दूसरा जो तरीका है वो है बच्चे को स्टीम देना आपके पास एक इलेक्ट्रिक स्टीमर होना चाहिए स्टीमर आपको ऑनलाइन और ऑफ लाइन कहीं भी मिल जाएंगे यह ज्यादा कॉस्टली भी नहीं होते हैं आप आसनी से नहीं खरीज स सकते हैं जिसे जो कपड़ी के अंदर कॉस्ट हैं बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि बच्चे को थोड़ा से दूव रखना है क्न New को काफी एसर करते हैं सब सची बाता कि जो यहां इनसे बच्चे को कोई भी side effects नहीं होने वाले हैं इसके साथ साथ आप बच्चे को गर्म कपड़े पहना कर रखें, बच्चे का सर ढख कर रखें, गलप्स पहनाएं और मोजे पहना कर रखें, ध्यान रखें बच्चे को ज़्यादा कपड़े भी मत पहनाएं, बच्चे को ज़्यादा कपड़े ना पहना कर रखें, लेयर वा दिरिता होती है वो कम हो जाती है साथ ही कमरे की जो oxygen है वो भी बन हो जाती है जैसे बच्चे को साउसलीनma में ज्याधा तक्लीफ हो सकती है आपको heater जलाकर कमरे को गर्म करना है और उसके बदकर देना है अगर बच्चा बड़ा है तो आप बच्चे को गरम लिक्विट पिला सकते हैं जैसे गरम सूप हो गया वैज सूप या फिर चिकन सूप इससे भी बच्चे को काफी ज्यादा राहत मिलने वाली है यहाँ पर मैं आपको काफी ज्यादा इंपोर्टेंट सलाह देना चाहूंगा अगर बच्च साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और इस वीडियो का अपने दोस्तों के साथ अपने रिलेटिव के साथ या अपने वर्टसप स्टेटेस पर जरूर शेयर कीजेगा ताकि अन्य लोग भी इस वीडियो के माध्यम से जानकार ले पाएं और उसका लाव उठा पा